हेलो दोस्तों, हिंदी के इस वीडियो में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं आज के हिंदी के इस वीडियो में हम लोग मुहावरे एवं लोकोक्तियों संबंधित कुछ प्रश्नों का अभ्यास करेंगे, जो कि आने वाले हर तरीके के प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण विषय है। तो चलिए देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण मुहावरों को लेकर के। अब यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हो, पहला है अंडे सेना, मुहावरे का अर्थ है। अब यहाँ पे आपको चार विकल्प दे दिए गए हैं, जिसमें है पहला मुर्गी का चूजों पर बैठना, दूसरा है स्वावलंबी होना, सी ऑप्शन है स्वार्थ सिद्ध करना और डी ऑप्शन है घर में जाकर बैठना। तो यहाँ पे जो सही विकल्प जो होगा वो होगा घर में जाकर बैठना, यानी कोई व्यक्ति जो है अगर बेकार में बैठा हुआ है तो उसके लिए ये मुहावरा उपयुक्त होगा। अब हम लोग देखेंगे दूसरे मुहावरे को। तो ये मुहावरा नहीं है, एक्चुअली में ये लोकोक्ति है। अब यहाँ पे देखो दिया गया है, आए थे हरिभजन को लोटन लगे कपास का अर्थ है। अब यहाँ पे आपको चार विकल्प दे दिया गया है, जिसमें है पहला है साधुओं की संगति छोड़ देना, दूसरा है वांछित कार्यों को छोड़कर अन्य कार्य में लग जाना, सी है भक्ति को छोड़कर व्यापार करने लगना और डी ऑप्शन है गृहस्थी के झंझटों में फंस जाना। तो आए थे हरिभजन को लोटन लगे कपास, यानी अगर इसके मतलब को समझो तो यहाँ पे इशारा ये है कि कोई व्यक्ति अगर कोई ज़रूरी काम के लिए गया है तो उस काम को ना करके किसी दूसरे काम को अगर करने लगता है तो वहाँ पे यह लाइन सटीक बैठेगी। अब उसके अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे अगर आप, आप ऑप्शन देखेंगे तो सही ऑप्शन जो होगा वो आपका बी होगा, यानी वांछित कार्यों को छोड़कर अन्य कार्य में लग जाना। तो हमने अभी तक हमने दो मुहावरों को देखा है। अब हम लोग देखेंगे तीसरे प्रश्न को। अब देखो तीसरा यहाँ पे देखो दिया गया है चांद पर थूकना मुहावरे का आशय है। अब आशय का मतलब अर्थ से है, तो यहाँ पे चार विकल्प दिया गया है। पहला है असंभव कार्य करना, दूसरा है निरर्थक कार्य करना, सी है सौंदर्य का अनादर करना और डी ऑप्शन है सम्माननीय का अनादर करना। तो चांद पर थूकना यानी एक तरीके से ये असंभव कार्य है, तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन जो होगा वो आपका असंभव कार्य करना होगा। तो यहाँ पे आप ए का ही आप चुनाव करेंगे। अब हम लोग देखेंगे कुछ अन्य प्रश्नों को। यहाँ पे दिया गया है चौथा प्रश्न कि तू डाल डाल मैं पात पात का अर्थ है। पहला खतरा उठाना, दूसरा है आगे आगे दौड़ना, सी ऑप्शन है पेड़ पर चढ़कर खेलना, डी ऑप्शन है चालाकी का जवाब चालाकी से देना। तो यहाँ पे इन चार विकल्पों में जो सही विकल्प है चालाकी का जवाब चालाकी से देना, यानी अगर कोई ऐसा काम करता है तो आप समझ जाओ कि वो किसको इंडिकेट कर रहा है, तू डाल डाल मैं पात पात को।
अब हम लोग देखेंगे पांचवें प्रश्न को। अब यहाँ देखो दिया गया है नियम विरुद्ध कार्य करने का सही मुहावरा होगा। अब यहाँ पे दिया गया है सूरज को दिया दिखाना, उल्टी गंगा बहाना, नौ दो ग्यारह होना या दाई से पेट छिपाना। तो यहाँ पे जो है ये जो सही विकल्प जो होगा इसमें होगा उल्टी गंगा बहाना, यानी उल्टी गंगा बहाना जो का जो अर्थ होता है वो होता है नियम विरुद्ध कार्य करना। तो यहाँ पे आप ऑप्शन इसमें बी का चुनाव करेंगे। अब हम लोग देखेंगे अंतिम प्रश्न को। अंतिम प्रश्न यहाँ पे देखो दिया गया है कि कपटी मित्र किस मुहावरे का सही अर्थ है। पहला है काठ का उल्लू होना, दूसरा है अक्ल का दुश्मन, तीसरा है आस्तीन का सांप और चौथा ऑप्शन दिया गया है कोई नहीं। तो यहाँ पे जो सही जो इसका अर्थ जो होता है वो होता है आस्तीन का सांप। तो आज की ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।